मैं दोबारा कराऊंगा विकास, सिंकिंग फंड जो है आपका वो दोबारा कराऊंगा अच्छे से, वो बहुत जल्दी कराएंगे, आप उससे मत करिए, पुराने वाली वीडियो से मत करिए, दोबारा करा देंगे। अभी तक हमारे डिबेंचर्स के अंदर सिंपल वाले कॉन्सेप्ट हो गए थे, other than cash हो गए थे, कोलेटरल सिक्योरिटी हो गया, issue of debenture on the terms of redemption हो गया, इंटरेस्ट हो गया, इंटरेस्ट में दो पार्ट कर लिए, टीडीएस वाला, विदाउट टीडीएस वाला। इसके बाद लॉस रिटर्न ऑफ, हालांकि आपकी किताब में नहीं है लेकिन सिलेबस का पार्ट होता है, और उसको हम एक एंट्री, बस बहुत छोटी सी, आज क्लास भी ज़्यादा लंबी नहीं होगी क्योंकि एक और क्लास लेनी है मुझे ट्वेल्थ की, इसलिए कल टेस्ट रहेगा आपका, मैं सारी चीज़ें लास्ट में बता दूंगा, टेस्ट भी रहेगा और क्लास भी रहेगा और कैसे कैसे रहेगा वो सारी बातें मैं आपको बता दूंगा अभी फटाफट से। तो पहले हम आ जाते हैं लॉस को रिटर्न ऑफ करना सीखना कि किस तरीके से हम लॉस को रिटर्न ऑफ करेंगे। बहुत सारे बच्चों के पास हो सकता है मे बी पुरानी बुक हो और पुरानी बुक के टाइम पे कुछ और करने का तरीका था। सर होता क्या था जनरली, जनरली हमारा एक ना हमारा ए एस ए एस सिक्सटीन होता है सर, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सोलह, और ये होता है that is borrowing cost, borrowing cost A S सोलह। और इसके अंदर क्या है बेसिकली, इसके अंदर हमारा है कि इंटरेस्ट या फिर एनी डिस्काउंट, यानी आप जब लोन लेते हो ना, ये बेसिकली क्या बताता है, जब कभी भी आपको पैसा लेना होता है ना, हमारे सिलेबस का पार्ट नहीं है ए एस सिक्सटीन, जब कभी भी हम पैसा लेते हैं ना तो वो जो खर्चा होता है उस खर्चे को बोला जाता है सर बोरोइंग कॉस्ट, और उस खर्चे को किस तरीके से हमें प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाना है इसकी जानकारी हमें अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सिक्सटीन में गिवन होता है कि इस खर्चे को आपको इस तरीके से टेक केयर करना है। पहले क्या था कि अगर आपने लोन, सपोज लोन कह रहा हूं मैं, अगर सपोज करो आपने debenture लिया, सर debenture की बात करते हैं और debenture पे आपका रिडम्पशन टर्म्स पांच साल है, और यहाँ पे अगर हम डिस्काउंट की बात करें सर तो डिस्काउंट जो है फॉर एग्जांपल आपका दो लाख रुपए का है, तो इस दो लाख रुपए को पहले हम क्या कर, क्या करते थे कि इस दो लाख रुपए को हम पांच सालों में बांट दिया करते थे। बहुत सारे के बच्चों के पास पुरानी बुक होगी, अदर राइटर की होगी, शायद वहां पे यही गिवन हो।
तो हम दो लाख को पांच साल में यानी चालीस चालीस हजार करके एक्सपेंस को प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाई करते थे। लेकिन ए एस सिक्सटीन थोड़ा सा रिवाइज हुआ, उन्होंने बोला कि भैया इस खर्चे को आप अभी फिलहाल क्या करो, वन टाइम आपको दिखाना है, एक ही बार इस खर्चे को आपको क्या करना है, अपने स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस में शो कर देना है एक बार में ही। तो एक बार में सर कैसे खर्चे को शो करोगे, जैसे मैंने कहा दो एग्जाम्पल करेंगे। एग्जाम्पल मान लेते हैं हमने इशू किए ten percent debenture rupees fifty lakh at discount five percent. At कितने डिस्काउंट पे सर, फाइव परसेंट के, ठीक है, फाइव परसेंट डिस्काउंट पे आपको, आपके पास पहले से सिक्योरिटी प्रीमियम मान लिया जाए दस लाख है, ठीक है, हाँ दस लाख रुपए का है। आपके पास पहले से ही जनरल रिजर्व मान लेते हैं पांच लाख रुपए है। आपको प्रिपेयर करना है loss on issue of debenture account, ठीक है सर। अब अकाउंट कैसे बनेगा, सिंपल सा रहेगा फंडा। हमें जनरल एंट्री की बात नहीं कर रहा मैं, सिर्फ लॉस की बात कर रहा हूं कि लॉस को कैसे रिटर्न ऑफ किया जाएगा, और मैं पहले जनरल एंट्री भी साथ में कर लूंगा। मेरे हिसाब से इस क्वेश्चंस की जनरल एंट्री इशू की हर एक स्टूडेंट कर पाएगा। क्यों कर पाएगा? क्योंकि पहले हम फर्स्ट क्लास में इस इशू की जनरल एंट्री हम ऑलरेडी कर चुके हैं। हम डिस्काउंट अकाउंट बोल दें या फिर बोल दें debenture, ठीक है, डेट पर्टिकुलर। चलिए अगर मैं इसकी जनरल एंट्री पूछूं, कोई जनरल एंट्री बता सकता है? बताओ क्या होगा इसका जनरल एंट्री। इशू इशू की पूछ रहा हूं मैं, क्या करोगे? पहले जनरल एंट्री कैसे करेंगे? Bank account debit to debenture application, amount बताइए क्या आएगा?
डिस्काउंट कितने का होगा इसके ऊपर? पाँच परसेंट, तो पचास लाख का पाँच परसेंट कितना होता है? पच्चीस हजार या ढाई लाख? ढाई लाख होगा। कितना होगा? ढाई लाख। तो अगर पचास लाख का पच्चीस परसेंट ढाई लाख तो फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन, ठीक है ना। अगली एंट्री क्या होगी? debenture एप्लीकेशन, और पहले डिस्काउंट आएगा और टू टेन परसेंट debenture, याद आ रहा होगा आप सभी को, और ढाई लाख और पचास लाख। अगली एक छोटी सी एंट्री करने के लिए और बताया था, किसी को याद है? लॉस को जो डिस्काउंट वाली एंट्री है इसको रिटर्न ऑफ करने की एक एंट्री करेंगे, दैट इज, अब, अब depend statement profit and loss से नहीं है, हमारे पास गिवन क्या है। अगर मेरे पास सिक्योरिटी प्रीमियम है तो प्रायोरिटी इसको देंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम टू लॉस, मैं रफली एंट्री कर रहा हूं, दैट इज, ठीक है। हमें इसी को एक लेजर फॉर्मेट में पोस्ट करके दिखाना है, इसी को हम एक लेजर फॉर्मेट में पोस्ट करके दिखाना है। तो हमारा अकाउंट का नाम क्या है? डिस्काउंट या फिर loss on issue of debenture, ठीक है। अब जिस एंट्री में डिस्काउंट आ रहा होगा उसी जर्नल एंट्री का तो लेजर में जाएगा। तो अगर मैं पहली बात करूं तो इस वाले एंट्री में तो डिस्काउंट का कोई डिस्कशन ही नहीं है, तो इसका इस अकाउंट से कोई रिलेशन ही नहीं है, समझो। क्या इस एंट्री में कोई डिस्काउंट का मतलब है? है। तो क्या ये इस अकाउंट से कहीं ना कहीं कनेक्टेड होगा? तो डिस्काउंट कहाँ हुआ? डेबिट, और टू में क्या है? तो हम एंट्री कैसे करते हैं? पोस्टिंग, जैसे बैंक में गए लिखा टू debenture, तो सेम ऐसे डिस्काउंट में जाएंगे और क्या लिखेंगे? टू टेन परसेंट debenture. तो हमें यहाँ लिखना पड़ेगा to ten percent debenture, that is हमारा ढाई लाख। debenture का अमाउंट नहीं आएगा, अमाउंट डिस्काउंट का आएगा। खत्म हो गया। अगले वाले एंट्री में बात करते हैं सिक्योरिटी प्रीमियम टू लॉस। क्या यहाँ पे डिस्काउंट है? है। तो हम जाएंगे कैसे? लॉस ऑन इशू, और कहाँ क्या लिखेंगे? बाय सिक्योरिटी प्रीमियम। तो ये हमेशा होगा एंड में सर, जिसकी जो तारीख डली है ये तारीख तो हमेशा एंड ही होगा पी एंड एल वाला। ये तारीख कब होगा? स्टार्टिंग में, बिगिनिंग में, अगर डेट है तो। बाय क्या आएगा? बाय सिक्योरिटी 2.5 लाख, अकाउंट खत्म। बस हमें एक ये कई बार हो सकता है पांच नंबर, चार नंबर, जो भी नंबर आए उसमें बोल सकते हैं कि आपको क्या प्रिपेयर करना है सर, आपको एक छोटा सा इसका लेजर भी बना के दिखाना है। किसी को कोई डाउट है तो बताइए।
क्लियर है? ये इधर क्यों आया? तो आपसे हो सकता है जर्नल पूछेगा, जर्नल पूछेगा, जर्नल के साथ साथ ये भी पूछ सकता है डिस्काउंट या लॉस। एक और एग्जांपल देखिए आप। हम्म, फिर अगर मान लो क्वेश्चन ये है कि मान लो सर ये है ही नहीं, तो फिर जनरल रिजर्व ले लोगे। मान लो सर क्वेश्चन में ये भी नहीं दिया, तो आप स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस एक अजम्पशन बेसिस पे, और इसके लिए मैं बोलूँगा आप नोट दे दो तो बहुत बढ़िया रहेगा कि एग्जामिनर को पता चल जाएगा बच्चा ये मान के चल रहा है कि प्रॉफिट एंड लॉस में बैलेंस है, दिख नहीं रहा लेकिन मान रहा है कि कंपनी के पास होगा। ठीक है, चलो अगले पॉइंट पे आ जाते हैं सर। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, मान लो हमने इशू किए टेन परसेंट debenture rupees दस लाख एट टेन परसेंट डिस्काउंट पे and redeemable, redeemable at twenty percent premium after ten year. आपके सामने सिंपल क्वेश्चंस गिवन है। मैंने कहा पास जर्नल एंट्रीज नंबर दो and prepare loss on issue of debenture, loss on issue of debenture. ठीक है, loss on issue of debenture. सबसे पहले तो मुझे जर्नल एंट्री बताओगे आप, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। बताओ पहले, पहले bank to debenture application, amount क्या आएगा, क्योंकि दस लाख है, दस परसेंट का डिस्काउंट दैट इज, इसकी अगली एंट्री क्या करेंगे, debenture application loss on issue, discount नहीं, लॉस ऑन और टू टेन परसेंट debenture, और कुछ भी आएगा, to security, to security premium नौ लाख। यहां क्या आएगा बताओ लॉस में, तीन लाख। कैसे आया सर? एक लाख डिस्काउंट का और दो लाख प्रीमियम का, क्योंकि प्रीमियम कितने परसेंट है, समझे बात? तीन लाख। तो नौ, यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ तो दस लाख ही हो सकता है और यहाँ दो लाख। मैंने पूरे क्वेश्चंस में ये नहीं बताया कि हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम में बैलेंस अवेलेबल है नहीं है, ये कुछ नहीं बताया मैंने, ठीक है, ये कुछ भी नहीं बताया है। थ्री लाख। अब चलिए इसका हमें लेजर बनाना हो, हालांकि डेट नहीं लिखा मैंने, एग्जाम में डेट आ सकता है लिखा हुआ। अब हमें सिंपल सा कॉन्सेप्ट लेना है, अगर आपको जर्नल आता है तो लेजर कर सकते हो आराम से, अगर लेजर आपके माइंड में है तो जर्नल भी कर सकते हो। Loss on issue of debenture account, ठीक है। इसके बाद कोई एंट्री होगी या नहीं होगी? एक होगी, दैट इज स्टेटमेंट टू अब लॉस, ठीक है, टू लॉस ऑन, अब कोई बच्चा बता दे कितना आएगा, एक लाख या तीन लाख? देखें पीछे एक बार, आपको अभी ज्यादा टाइम नहीं हुआ कराए हुए, मैं दिखा दूं शायद याद आ जाए। ये तो देखो सिंपल कर लिया था हमने, लास्ट क्लास में थोड़ी कराया है, यहां कराया है, नहीं बताया लास्ट क्लास में। यहाँ पे पूरे तीन लाख लेना है आपने, मैं बता देता हूँ। चलो यहाँ पे पूरे कितने लोगे?
तीन लाख रुपए, ठीक है। आपको सारे के सारे लॉस इशू के केस में राइट ऑफ करने पड़ेंगे। अब यहाँ पे थोड़े से टेक्निकल पॉइंट है, लेकिन आपके सिलेबस में इतना ज़्यादा टेक्निकल नहीं जाना, जो भी लॉस होगा उसको राइट ऑफ कर देना। यहाँ पे होना ये चाहिए कि जो सिक्योरिटी प्रीमियम है, मैंने जो बताया कि पहले कितने सालों में राइट ऑफ होता है, पाँच सालों में, तो जब हम रिडम्पशन वाले आ, में आएंगे तो मैं इसको और क्लियर कर दूंगा। अभी फिलहाल के आपके लिए क्या करना है, तीन लाख पूरे दिखाने हैं आपको, ठीक है। अब हम आते हैं सर यहाँ पे अकाउंट में, इसका तो कोई अकाउंटिंग पोस्टिंग नहीं, इसकी अकाउंटिंग पोस्टिंग होगा, लॉस में क्या चले जाएगा, टू debenture, तो टू साइड में क्या आ जाएगा सर, टू debenture, और कितने आ जाएंगे, और सर बाय साइड में क्या आ जाएगा, कितने आ गए, और ये खत्म, तीन लाख, तीन लाख खत्म, समझे। तो आपको जो लॉस प्रिपेयर करना है अकाउंट, उसके अंदर दोनों लॉस को दिखा देना। और अभी जब रिडम्पशन वाला चैप्टर आएगा तो उसमें तो और डिटेल में जाना पड़ेगा आपको। रिडम्पशन वाले में तो आपको रिडम्पशन की भी एंट्री करनी पड़ेगी। जैसे ही क्वेश्चन आ गया दस साल बाद रिडीम करना है, तो एक और दस साल के बाद आपको एंट्री करके दिखाना होगा रिडम्पशन कैसे होगा। फिर सिक्योरिटी प्रीमियम को आपको राइट ऑफ करके भी दिखाना पड़ेगा कि कैसे SP to SP write off होगा, मतलब वो अगली क्लास का पार्ट है, एक से दो क्लासेस के बाद होंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। तो अगर हम debenture वाले चैप्टर में आए तो मेजरली अगर मैं इंपॉर्टेंट पूछते हो टॉपिक में सर, ये चैप्टर था आपका debenture का, इसमें से इंपॉर्टेंट टॉपिक एक ये है, इंपॉर्टेंट टॉपिक एक other than cash है, important topic point of view ये बहुत ज्यादा नंबर का नहीं आने वाला, वन मार्क का मान के चलो थ्योरी आ सकता है और बहुत ज्यादा नंबर का नहीं आने वाला। इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका ये है, ठीक है। इंटरेस्ट का भी कई बार आता है और कई बार नहीं आता। तो अगर ये देखा जाए एट पार और एट प्रीमियम तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में नहीं पूछा जाता। ये वाला टॉपिक इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि यहाँ पे लॉस को रिटर्न ऑफ करना पड़ता है। other than cash अगर आपने शेयर कैपिटल के अंदर कर रखा है, इश्यू ऑफ शेयर्स में कर रखा है, तो सेम पार्ट debenture में, बस फर्क यहाँ पे डिस्काउंट वाली एंट्री का आ जाएगा। जैसा करा collateral security as a theory का पार्ट है। यहाँ पे कितने मेथड थे सर? दो मेथड थे, फर्स्ट मेथड और सेकंड मेथड। फर्स्ट मेथड में क्या करना होता है हमें, एक बैलेंस शीट बनाना होता है, और सेकंड मेथड में क्या करना होता है हमें, सिंपल अकाउंट जर्नल एंट्री के फॉर्मेट में करना होता है।
टर्म्स ऑफ रिडेम्पशन के अंदर भी जिसके अंदर प्रीमियम पे रिडेम्पशन हो रहा था, मैंने केसेस कराए थे एक दो तीन चार पाँच छः, तो दूसरा इंपॉर्टेंट था, चौथा इंपॉर्टेंट था और छठा इंपॉर्टेंट था इसके अंदर। इंटरेस्ट के अंदर आपको विदाउट टीडीएस भी बता दिया, विद टीडीएस भी बता दिया। इंटरेस्ट की एंट्री अकेले बहुत रेयर होगा, इन्हीं के साथ पूरे क्वेश्चंस के साथ आ जाएगा और ये वाला आने के चांसेस ना के बराबर ही एक तरीके से, ठीक है। तो ये था हमारा पूरा का पूरा debenture चैप्टर।